नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। आज हम 10 important GK का प्रश्न लेकर आए हैं जो आपको मालूम होना चाहिए और आप भी अपना स्कोर बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट, भारत में डाकघरों की संख्या लगभग है ए एक दशमलव दो लाख, बी एक दशमलव पाँच लाख, सी एक दशमलव सात लाख, डी एक दशमलव नौ लाख। ऑप्शन बी एक दशमलव पाँच लाख। नेक्स्ट, राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए दो जून, बी चौदह जुलाई, सी दो अक्टूबर, डी उन्नीस नवंबर। ऑप्शन डी उन्नीस नवंबर। नेक्स्ट, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? ए सख्त मिट्टी, बी काली मिट्टी, सी दोमट मिट्टी या डी लाल मिट्टी। ऑप्शन सी दोमट मिट्टी। नेक्स्ट, राष्ट्रीय ध्वज के अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती है? ए बीस, बी चौबीस, सी अट्ठाईस या डी बत्तीस। ऑप्शन बी चौबीस। नेक्स्ट, भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील वुलर किस राज्य में स्थित है? A Uttar Pradesh, B Jammu Kashmir, C Uttarakhand या D Himachal Pradesh. Option B Jammu Kashmir. Next, Olympic पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला कौन है? A Sunita Rani, B Karnam Malleswari, C Saini Agarwal या D Kunju Rani. Option B Karnam Malleswari. Next, Prithviraj Vijay का लेखक कौन है? A Chandbardai, B Prithviraj Chauhan, C Jayanak या D Nayan Chandra Suri. Option C Jayanak. Next, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी, जिनका पूरा नाम होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, की नियुक्ति कौन करता है? ए संसद, बी भारत के मुख्य न्यायाधीश, सी राष्ट्रपति या डी प्रवर समिति। ऑप्शन सी राष्ट्रपति। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया गैल्वेनाइजेशन कहलाता है? ए जिंक पर शीशे की परत चढ़ाना, बी लोहे पर जिंक की परत चढ़ाना, सी जिंक पर लोहे की परत चढ़ाना या डी शीशे पर लोहे की परत चढ़ाना।
ऑप्शन बी, लोहे पर जिंक की परत चढ़ाना। नेक्स्ट और अंतिम, तारे का रंग किसका सूचक है? ए, सूर्य से उसकी दूरी का, बी, पृथ्वी से उसकी दूरी का, सी, उसके ताप का, या डी, उसकी ज्योति का। ऑप्शन सी, उसके ताप का। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बनेगा बेल आइकन यानी कि घंटे, उसको प्रेस कर दे ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.